दोस्तों लगातार जो आप लगों के कमेंट्स थे हमारी वीडियोस पर जो पिछली हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई है D-pharmacy और B-pharmacy के बारे में आपको बताया बहुत कुछ कैसे आप लाइसेंस लेंगे कैसे अड्मिशन लेंगे, क्या fees होगी किस कॉलिज की उन्हीं कमेंट्स को देखते हुए कि B Pharmacy में admission कैसे लेंगे फीस क्या हो कि कुछ अच्छी universities या colleges कौन सी है और कौन-कौन से तरह के benefits आपको मिलते हैं B Pharmacy करने के बाद मतलब की Bachelor of Pharmacy उसके बारे में बहुत कुछ आज हम discuss करने वाले हैं अपने इस वीडियो में दोस्तो जाना कुछ जानने के लिए बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तो फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है Counseling India और मेरा नाम है विरिंदवर्मा जैसे आप सभी जानते हैं हम देश-विडेश की उनिवर्स्टी स्कॉलिजिस उनके कोर्सिस को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तो Bachelor of Pharmacy Bachelor of Pharmacy का नाम सुनते ही क्लियर यह समझाता है कि यह Bachelor degree है Bachelor degree है जो चार साल की होती है जिसके अंदर की आठ समेस्टर में एक्जाम्स कराए जाते हैं वो कैसे admission होता है? Feast क्या होती है? सबसे पहले आप यह समझेए Feast के ही topic को हम डिसकस कर लेते हैं कि ज़्यादा तर आप लोगों के सवाल जो हैं वो Feast को लेकर ही है आप किसी भी private university में अगर आप admission लेते हैं तो किसी भी private university में जो Feast होने वाली है वो 60,000 से लेकर एक लाग तक per year की हो सकती है उससे जादा भी हो सकती है अगर दोस्तों आप लोग बात करते हो colleges की colleges में Feast कितनी होगी Bachelor Pharmacy को करने के लिए जो colleges affiliate होते हैं PCI से से request है कि आप हमारी वीडियो को अभी like करें चैनल को अभी subscribe करें जो कि आप के लिए बिल्कुल free है बट इससे हमें प्रोचान मिलता है motivation मिलता है इसी तरह की educational videos आप तक पुचाने के लिए दोस्तों आप चाते हो pharmacy करना pharmacy में आप B pharmacy में ही admission क्यों ले सबसे बड़ा reason तो यह है कि अगर आप B pharmacy करते हो तो आपको एक license मिलता है एक license मतलब कि सिर्फ एक shop खोलने का license मतलब कि आप pharmacist बन सकते हैं chemist की shop खोल सकते हैं पर अगर यहीं पर आप अगर B pharmacy कर लेते हैं तो आपको तीन तरह के license मिलने की अनुमती मिल जाती है मतलब कि सबसे पहले pharmacist तो आप बन ही जाओगे chemist shop आप बिलकुल खोल सकते हैं क्योंकि आपको उसका license मिल जाता है PCI के दुआरा Pharma Council of India के दुआरा दूसरा आपको एक और license मिलता है कि wholesale में मतलब कि आप अपनी जो दवाएं हैं उनको distribute कर सकते हैं आप wholesale में उसका एक business कर सकते हैं और दोस्तो हम अगर बात करें तीसरे benefit की कि भी pharmacy करने के बाद में तीसरा क्या benefit मिलता है तो आपको benefit मिलता है कि आप अब यहाँ पर drug manufacturing का license भी आपको मिल जाता है मतलब कि आप अपनी दवाईयां भी बना सकते हैं वो depend करता है किस level पर आप वो काम करना चाते हैं दोस्तों यहीं पर अगर देखा जाए bachelor of pharmacy करने के लिए eligibility क्या होगी तो eligibility वही है जो defarmacy की होती है मतलब कि 12th pass होना चाहिए किसी भी एक recognize board से मतलब कि किसी भी एक recognize ऐसे board से जो कि कमस्रम listed हो जिसकी मानिता प्राफ्ट वो board हो वहाँ से complete किया है और आपका PCM या PCB दोनों में से कुछ भी आपने किया हो मतलब कि physics chemistry bio या physics chemistry math से अगर आपने बार भी पास की है तो आप बिलकुल pharmacy कर सकते हैं भी pharmacy में admission ले सकते हैं complete करके इन तीनों तरह के license का फायदा आप बिलकुल उठा सकते हैं दोस्तों कोई भी किसी भी तरह के सवाल है आपके दिल में bachelor और pharmacy को लेकर या टी pharmacy को लेकर आप हमें comment box में जरूर बताएं दोस्तों मैं मैं मीद करता हूँ आज का हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो वीडियो हमारे कर सबस्क्राइब करना बिलकुल न भूले साथ में लगा बिलकिन जरूर दबादें तक इसी तरह की educational वीडियो आप तक पहुच सके सबसे पहले बहुत बहुत शक्राइब दो जन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए